वीडियो देखने से पहले एक ज़रूरी सूचना, वीडियो के नीचे इस तरह का एक अंगूठे का निशान होगा तो इसके ऊपर टच कर लीजिए तो ऐसे काला हो जाएगा। उसके बाद में इस साइड आपको ये सब्सक्राइब का बटन दिखेगा काला, तो इस पर भी टच कर देना। उसके बाद में आपको फिर से इसी पे क्लिक करना, जो घंटी दिख रही है ना, इस पर क्लिक करके आप ऑप्शन दिखेगा आपको ये ए डबल एल आल, तो इस पर भी क्लिक कर देना। तो इतना करने के बाद आप हमसे जुड़ जाएंगे और आगे भी इसी तरह की वीडियो रोज़ाना देखते रहेंगे।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका हमारे इस चैनल naam ka arth पर। आज हम आपके लिए लेकर आए raj naam ka matlab. तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। raj naam ka matlab शुक्र ग्रह तुला पर शासन करता है। कुल स्वाभिमानी को तुला राशि का आराध्य माना जाता है। अश्विन और कार्तिक के महीनों में राज नाम के लड़के जन्म लेते हैं। तुला राशि के राज नाम के लड़कों को चालाकी करनी नहीं आती। तुला राशि के राज नाम के लड़के चर्म रोग और किडनी की समस्याओं से ग्रस्त होते हैं। तुला राशि के व्यक्ति एनीमिया और पेट दर्द आदि समस्याओं से पीड़ित हो सकते हैं। तुला राशि के राज नाम के लड़के ज़रूरत पड़ने पर भी किसी भी प्रियजन के लिए त्याग करने से नहीं कतराते। raj naam ka matlab राजा होता है। अपने बच्चे को राज नाम देने से पहले उसका अर्थ जान लेंगे तो इससे आपके शिशु को जीवन संवर सकता है। राज नाम रखने से आपका बच्चा भी इस नाम के मतलब की तरह व्यवहार करने लगता है। शास्त्रों में राज नाम को काफ़ी अच्छा माना गया है और इसका मतलब यानी राजा भी लोगों को बहुत पसंद आता है। ये naam ka matlab राजा होने की वजह से राज नाम के लोगों को समाज में भी बहुत पसंद किया जाता है। राज नाम वाले व्यक्ति बिल्कुल अपने नाम के मतलब की तरह यानी राजा होते हैं। यदि आपका नाम राज है तो आपका राशि ग्रह शुक्र है और शुभ अंक छः है। राज नाम वाले व्यक्ति आकर्षक का केंद्र होते हैं। ये दिखने में भी बेहद खूबसूरत होते हैं। राज नाम के लोग गंदगी जरा भी पसंद नहीं करते। इन्हें सफाई पसंद होती है। ये कलात्मक होते हैं। इस क्षेत्र से जुड़ने में ये सफल हो सकते हैं। राज नाम वाले व्यवहार से सहनशील और घूमने फिरने के शौकीन होते हैं। राज नाम के लोगों का जीवन समृद्धि से भरा होता है। इन्हें कभी धन की कमी नहीं होती। आपको अपने जीवन में परिवार और प्यार सहयोग भरपूर मिलता है। राज नाम वाले लोगों की राशि तुला होती है। ये व्यक्ति अक्सर अपने लाभ के बारे में सोचते हैं और इसलिए इनमें संतुलन की कमी होती है। इस राशि के लोग अक्सर परिस्थितियों के अनुसार अपना मन बदल लेते हैं। राज नाम के लोग लोगों के पास हर बात का तर्क होता है। ये भविष्य के बारे में ज़्यादा सोचते हैं। राज नाम के लोग जिम्मेदारी से भागते हैं, इस वजह से भी कभी कोई फैसला नहीं ले पाते। हालांकि ये स्वभाव में नर्म होते हैं और जो इनकी खूबी है। राज नाम के लोग हमेशा चीज़ों व लोगों की आपस में तुलना करने लग जाते हैं। गाइस, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप अपने नाम के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।